Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं जनरल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रही हूँ और ये क्वेश्चंस हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस कहाँ से प्राप्त होता है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला पता होना चाहिए, that is C S O four half H two O. और जिप्सम का फॉर्मूला हमारे पास होता है C A S O four two H two O, C S O four two H two O. Next है, बालों को रंगने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? That is hydrogen peroxide. Next है, सभी एंजाइम्स क्या होते हैं? That is proteins. Next है, optic fibres mainly used for, जो ऑप्टिक फाइबर्स होते हैं उनको हम किस लिए यूज़ करते हैं? That is for the communication purpose के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है, मोमबत्ती की लो में कितने क्षेत्र होते हैं? दैट इज़ थ्री एरियाज होते हैं मोमबत्ती की लो में, जिसमें जो आउटरमोस्ट होता है that outermost, middle one and innermost. Next है, बर्फ ठोस होने के बावजूद पानी पर क्यों तैरती है? जब बर्फ़ बन जाता, पानी का जो बर्फ़ बन जाता है तो वो पानी के ऊपर क्यों तैरता है, इसका क्या रीज़न है? दैट इज़ उसकी डेंसिटी पानी से कम होती है, इसलिए वो पानी के ऊपर तैरती है, क्योंकि बर्फ़ का घनत्व पानी से कम होता है। नेक्स्ट है, chemical name of research development explosive is, that is cyclonite. Next है, water boils at a lower temperature on the hills because, क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर जो प्रेशर है वो लोअर होता है, हिल्स के ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है। नेक्स्ट है, law of electrolysis given by, law of electrolysis किसने दिया था? किसने दिया था? माइकल फेराडे ने। नेक्स्ट है, boiling point of water in the Fahrenheit scale is दो सौ बारह है फ़ारेनहाइट स्केल में। अगर सेल्सियस की बात करें that is hundred degree Celsius. Next है, मछली बर्फ़ से जमी हुई झील में क्यों, कैसे जीवित रहती है? क्योंकि बर्फ़ के नीचे झील का पानी नहीं जमता है। क्यों नहीं जमता है? क्योंकि पानी की डेंसिटी ज़्यादा होती है एज कंपेरिजन टू बर्फ़। नेक्स्ट है, which is commonly present in the acid में कॉमनली क्या प्रेजेंट होता है? Hydrogen. Milk is pasteurised in order to, क्योंकि ताकि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्ट्रॉय कर सके, to destroy micro organism. Next है, temporary hardness of water is due to presence of calcium bicarbonate. Next question is, जनवरी एक दो हज़ार तीन से भिन्न भिन्न राज्यों में इथेनॉल मिक्स्ड पेट्रोल बेचा जा रहा है। पेट्रोल में इथेनॉल का परसेंटेज कितना है? That is five percentage. Next है, आयरन किससे प्राप्त होता है? That is hematite. हेमेटाइट जो है और है एक आयरन का। नेक्स्ट है, एंजाइम्स किससे बने होते हैं? एंजाइम जो अमाइनो एसिड से बने होते हैं, जब amino acid plus amino acid बनते हैं तो एंजाइम्स बन, तो वो प्रोटीन्स बनाते हैं। और पीछे हमने बात की कि एंजाइम्स क्या हैं? प्रोटीन्स ही हैं, प्रोटीन्स बनाते हैं। और बायोलॉजी से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी है कि प्रोटीन जो है किस प्रोसेस में बनती है? Due to the process of translation. Translation में प्रोटीन्स की फॉर्मेशन होती है इन द साइटोप्लाज्म में। नेक्स्ट है, एंजाइम किससे बने होते हैं? अमाइनो एसिड से, ये तो पता लग गया। नेक्स्ट है absolute alcohol is hundred percent proof proof. Next is non metal जो द्रव अवस्था लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है वो कौन सी होती है? ब्रोमीन। और मेटल कौन सी होती है? Mercury. Soaps are sodium salt of fatty acid. धातुओं का वह गुण जिसके कारण उसकी तारें बनती हैं, दैट इज डक्टिलिटी, और जिससे वो साउंड प्रोड्यूस करती है उसको बोलते हैं हम सोनोरस, क्योंकि ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है मेटल्स का कि वो साउंड प्रोड्यूस कर सकती हैं और नॉन मेटल जो है प्रोड्यूस नहीं करती हैं। नेक्स्ट है highest electronegative element in periodic table is that is fluorine. Next है the property of atom to form a bond with itself is known as a catenation. ये क्या है? कैटिनेशन। और कार्बन की ये प्रॉपर्टी है, कैटिनेशन शो करता है ये। कार्बन किसके कितने एटम के साथ बॉन्ड होता है? चार के साथ। ये इसकी चार जो है कार्बन की वैलेंसी होती है। नेक्स्ट है clinical temperature range is that is thirty five degree Celsius to forty two degree Celsius. Next monomer of natural rubber is that is isoprene. और ये बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं। Milk of magnesia is an antacid, और जब एसिडिटी हो, होती है तब हम इसी को ही यूज़ कर देते हैं, milk of magnesia as a antacid. Next है sodium carbonate is prepared by Solvay process, ये भी HPTET में पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है allotrope of carbon which is a good conductor of heat and electricity that is graphite, and it is an, ये एक्सेप्शन है, it is a non metal which is, which produce electricity, which conduct of, which is good conductor of heat and electricity, क्योंकि जो नॉन मेटल होती है they are not a good conductor of heat and electricity, but it is the exceptional that graphite is a good conductor of heat and electricity. Next है scattering of light by colloidal particles is known as Tyndall effect. Element with highest electron affinity in periodic table is chlorine. Group 16 elements called, और ये 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है। ग्रुप 16 एलिमेंट को हम क्या बोलते हैं? जो ग्रुप 16 के सारे एलिमेंट्स हैं उनको हम बोलते हैं कैल्कोजन्स। और ग्रुप 17 में हैलोजन्स आते हैं, ग्रुप 18 में नोबल गैसेज आती हैं। नेक्स्ट है कॉपर एंड निकल का अलॉय क्या है, मिश्र धातु क्या है, दैट इज कॉन्स्टेंटन। नेक्स्ट है mercury is used in thermometer because, क्यों हम मरकरी को थर्मामीटर में यूज़ करते हैं? क्योंकि एक तो लिक्विड, लिक्विड है, नो, लिक्विड मेटल है और ये रूम टेम्परेचर में भी लिक्विड ही रहती है। It does not stick to the sides of thermometer, ये चिपकती नहीं है थर्मामीटर की साइड से, इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है in order to lower the melting point of ice which should be added, हम उसमें सॉल्ट यूज़ करते हैं, सॉल्ट ऐड करते हैं। कॉमन सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट का फॉर्मूला क्या होता है? N A C L, sodium chloride. किस प्रक्रिया द्वारा समुद्री पानी से प्राप्त किया जाता है? That is evaporation. Washing soda is that is hydrated sodium carbonate. Next है किस प्रक्रिया द्वारा कुकिंग ऑयल को वनस्पति घी मीन्स वेजिटेबल घी में परिवर्तित किया जाता है? That is hydrogenation.
फर्टिलाइजर्स में कौन से, कौन सा तत्व नहीं पाया जाता है, इनमें से बताना है आपने। नाइट्रोजन भी होता है उसमें, हाइड्रोजन भी होता है, फॉस्फोरस भी होता है। एन पी के याद रखना है, एन पी के जो है उसमें होता है नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम होते ही होते हैं और हाइड्रोजन भी, लेकिन क्लोरीन नहीं होता है। नेक्स्ट है केन शुगर का रासायनिक रूप क्या है, दैट इज सुक्रोज को हम केन शुगर बोलते हैं। Milk is an example of emulsion. रात को पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए क्योंकि पेड़ जो है कौन सी गैस छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट है कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती है, इथाइलिन। जो, अ, फ्रूट्स को पकाने के लिए, अ, यूज़ किया जाता है वो किया जाता है इथाइलिन। नेक्स्ट है cellulose is a polymer of glucose. जब ग्लूकोज की बहुत सारी यूनिट अप्रोक्सीमेटली 4000 यूनिट्स जो हैं कनेक्ट होती हैं, then they will form the cellulose. Plaster of Paris is C A S O four calcium sulphate half H two O. Calcium sulphate half H two O is the formula of plaster of Paris. Next है, और जिप्सम का क्या है, C S O four calcium sulphate two H two O है। King of chemicals is that is H N O three. Next है acids turn blue litmus to red, और बेसिस क्या करते हैं, रेड को ब्लू में चेंज करते हैं। Sodium metal is stored in kerosene. Lustrous non metal is that is iodine, क्योंकि जो नॉन मेटल्स होती है वो लस्ट्रस नहीं होती है, लेकिन iodine is the exception which show the lustrous property. Next है petroleum product used for repelling moths and insect is, that is हम नेप्थलीन को यूज करते हैं। Metal present in chlorophyll is magnesium, और वैसे ही क्लोरोफिल जो है वो ग्रीन कलर के लिए, जो प्लांट्स का ग्रीन कलर होता है वो किसके लिए कारण होता है, ड्यू टू क्लोरोफिल। वैसे ही ब्लड का रेड कलर किस तरह, किसके थ्रू होता है, haemoglobin. Haemoglobin responsible for the red colour of blood. तो हेमोग्लोबिन में जो एटम मेटल प्रेजेंट होता है कौन सा होता है, आयरन प्रेजेंट होता है उसमें। नेक्स्ट है which is not a carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrogen, green house gas इनमें से नहीं है, दैट इज नाइट्रोजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। Chemical formula of bleaching powder is that is C A O C L two. Next, चींटी के काटने पर किसकी मौजूदगी के कारण डंक से जलन होती है, दैट इज फॉर्मिक एसिड, क्योंकि चींटी के डंक में कौन सा एसिड होता है, फॉर्मिक एसिड। नेक्स्ट है sodium is the metal. Iron oxide क्या है हमारे पास, रस्ट का फॉर्मूला है। नेक्स्ट है plastic bags are, plastic bags क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है। नेक्स्ट है कितने तापमान पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट थर्मामीटर में रीडिंग एक जैसी होती है, that is minus forty degree Celsius. A thermostat is used to regulate the steady temperature. What is that compound formed is called when carbon is burnt in the presence of insufficient oxygen? Then answer is carbon monoxide. Which of the following thermal energy, hydropower, solar energy, wind energy is a conventional source of energy, that is thermal energy.
Which substance is commonly used in refrigerator? Refrigerator में कौन सा यूज करते हैं? Ammonia. Which fuel is used in nuclear reactor? Uranium. What is the most important reason for the explosions in mines? That is the mixing of methane with air. Which property of metal turns them into thin, thin steels? That is malleability. और वायर्स में ड्यू टू डक्टेबिलिटी. नेक्स्ट है heavy water is normally used by which of the following industries? Nuclear power generation plants. From which mineral radium is obtained? That is pitchblende. Bhopal gas tragedy किस गैस के कारण हुई थी? Methyl isocyanate. Which is used in pencils lead? That is graphite. Nuclear reactor का फ्यूल है दैट इज यूरेनियम जो है न्यूक्लियर रिएक्टर में एज अ फ्यूल यूज किया जाता है। Which metal is used in nuclear power production plant जो कि यूरेनियम की जाती है। Which are the following wool, wool, silk, cotton, Teflon not a natural polymer. Teflon is not a natural polymer. Rusting of iron is, ये कौन सा प्रोसेस है? ये इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस है। A polymer which is used for making ropes and carpet fiber is that is polypropylene, जो कि रोप, रस्से और कारपेट बनाने के लिए यूज किया जाता है। The quality of diesel oil for use in diesel engines is determined by the cetane number. Next है, if someone says that there is energy crisis in the country, what would it mean? That is shortage of oil, fossil energy is limited and atomic energy exhausted हो गई होती है। When mild steel is heated to a high temperature then and suddenly cooled in water, suddenly हम उसको हाई टेम्परेचर पे गर्म करते हैं और सडनली कूल डाउन करते हैं, then it becomes a hard and brittle. The process is called, इसको हम क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? जब हम स्टील को हाई टेम्परेचर देते हैं और सडनली कूल करते हैं तो ये हार्ड और ब्राइटल बन जाता है, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Quenching. The most commonly used substances in fluorescent tube is are mercury vapour and argon. Which of the following is used as a moderator in nuclear reactor? That is graphite, paraffin and heavy water. Next है silicon carbide is known as a carborundum. तो ये पूछा जाता है कि कार्बंडम किसे कहा जाता है? That is silicon carbide. The bleaching action of chlorine occurs in the presence of moisture. Heme is the important biological biologically in the myoglobin which is used to store oxygen in muscle. जो मायोग्लोबिन होती है वो होती है इन द मसल्स में प्रेजेंट होती है, तो ये इसका आंसर क्या होगा? Oxygen in muscles. The element silicon is abundantly present in sand में जो सिलिकॉन अबंडेंटली प्रेजेंट होती है। A pale blue gas with a fish colour odour restores the color of a blackened lead painting. The gas is also used as a rocket fuel. It is a ozone. Thank you.